Hello everyone, good evening. Good evening कहूँ या गुड आफ्टरनून, आफ्टरनून ही कह देते हैं। गुड आफ्टरनून टू ऑल, कैसे हो आप लोग? जी हाँ, जल्दी से जुड़ जाइए, ज्वाइन कर लीजिएगा आज के हमारे सेशन के अंदर, जहां पे हम एमसीक्यूज डिस्कस करने वाले हैं स्पोर्ट्स रिलेटेड। जी हाँ, आज हमारी बात होगी स्पोर्ट्स वाले एमसीक्यूज के ऊपर, जो हमारी एग्जाम के लिए काफी मैटर करेंगे, काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो जी हाँ, सेशन को स्टार्ट करते हैं। सेशन को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से एक बार अपने बाकी सारे दोस्तों को बुला लीजिएगा and we will start this near about एक 30 टू 40 MCQs कवर करने की कोशिश करते हैं और रिसेंट SPORTS NEWS जो है जिनके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चंस बन सकते हैं, उन्हीं SPORTS NEWS के ऊपर आज के इस सेशन में हम लोग बात करेंगे। आज के इस सेशन में हमारा डिस्कशन होगा। Okay, yes, how are you guys? एक बार जल्दी बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन के अंदर, और मेरी आवाज सबको सही तरीके से आ रही है नहीं आ रही है, एक बार वो भी कमेंट सेक्शन में जरूर डाल दीजिएगा, ठीक है। <clears throat> सो स्टार्ट करें, चलो तो शुरू करते हैं सेशन को, स्टार्ट करते हैं इस हमारे आज के इस लेक्चर को। Hello hello everyone, good evening, good afternoon to you all. Ji all good, बहुत बढ़िया। तो मेरे ख्याल से इस वीकेंड को आईबीपीएस पीओ का एग्जाम होगा। हमारे काफी सारे दोस्तों का, काफी सारे दोस्त हैं जो इस एग्जाम के लिए फिलहाल अपीयर हो रहे हैं कि आ, और सबकी तैयारी बड़े जोरों शोरों से चल रही होगी। तो आपको बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं, अच्छे से एग्जाम दीजिएगा, अच्छे से अपना प्रिपरेशन रखिएगा, ओके। और मेंस का हमारा क्लर्क का मेंस का फिलहाल बैच चल रहा है, और जिनका मेंस होगा फिलहाल अभी ऑब्वियसली हार्डली एक दो तीन दिन बचे हुए हैं, तो उसमें अच्छे से पीओ का प्रिपरेशन कर लीजिए। जो टॉपिक रह गए होंगे, जो टॉपिक छूट गए होंगे, वो भी कवर कर लीजिए। हमारी फैकल्टीज मॉर्निंग टाइम पे आ, कुछ आईबीपीएस पीओ के एंगल में कुछ सेशंस ले रही है, तो उन सेशन से भी आप गो थ्रू कर सकते हो। इवनिंग में भी एसबीआई पीओ के एंगल में सेशन चलते हैं, वो भी आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेंगे। तो फैकल्टीज के प्री के एंगल में सेशन चल रहे हैं, तो जरूर उनसे गो थ्रू कर लीजिएगा। और इस टाइम स्लॉट में हम मेंस की तो बात करते ही है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सेशन को, स्टार्ट करते हैं आज के हमारे इस लेक्चर को। और सबसे पहला एमसीक्यू आपके स्क्रीन के ऊपर लाने से पहले एक बात बताना चाहूंगा दोस्तों, अगर आपको नोट्स चाहिए, अगर आपको पीडीएफ्स डाउनलोड करने होंगे तो PW App के थ्रू आप नोट्स को एक्सेस कर सकते हो। जिन्होंने अभी तक पीडब्ल्यू का ऐप डाउनलोड नहीं किया होगा तो एक बार जरूर कर लीजिएगा एंड वहां से आप नोट्स को एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। चलो तो शुरू करते हैं सेशन को, स्टार्ट करते हैं आज के हमारे इस लेक्चर को। और सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा।
Prasar Bharati, the country's public broadcaster, has rebranded DD Sports as DD Sports HD. DD Sports was originally launched in which of the following year? DD Sports की शुरुआत कब की गई है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। DD Sports now called as a DD Sports HD. आजकल सारे चैनल वैसे एचडी कैटेगरी के अंदर आपको मिल जाते हैं। क्वेश्चन ये नहीं है, क्वेश्चन ये है कि डीडी स्पोर्ट्स की शुरुआत कब की गई। 1986, ईयर 2000, 1988, 1998 या ईयर 2002, इसे कब बनाया गया है, ये क्वेश्चन यहां पे पूछा गया है। जी हाँ, चलो देखते हैं कितने लोग आंसर करेंगे, फटाफट आंसर कर दीजिएगा। जी हाँ, आ, काफी लोगों ने सी या डी में लिखा हुआ है, किसी ने सी मेंशन किया 1988, किसी ने 1998 मेंशन किया हुआ है। Let's see what can be the answer. जी हाँ, गुड इवनिंग, कैसे हो, <clears throat> सब बढ़िया? चलो, तो पहला क्वेश्चन का जो आंसर है वो है डी, 1998 की बात करते हैं। 1998 में डीडी स्पोर्ट्स की शुरुआत की गई। 78.57% के राइट आंसर भास्कर, सिद्धांत, तुषार, शालिनी, खुशबू, अमृता, बहुत बढ़िया, वेरी गुड आंसर। तो आंसर यहां पे आपका डी बन जाता है, ध्यान रखिएगा। यस, चलो तो जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ, और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पे। In September 2023, India beat which nation to win the finals of the inaugural men's hockey 5S uh, Asia Cup in Oman? चलो बता दीजिएगा कि भाई किसको हरा के हमने ये चैंपियनशिप जीती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट थी, यहां पे भी क्वेश्चन बन सकता है कि एग्जैक्टली इसे कहां पे ऑर्गेनाइज किया गया था। एक और सिंपल क्वेश्चन बनता है किस कंट्री को यहां पे जीत हासिल हुई, ऑब्वियसली इंडियन टीम को यहां पे जीत हासिल हुई। और तीसरा क्वेश्चन तो पूछ लिया है कि किस कंट्री को हरा के हम जीते हैं, चाइना, ओमान, बांग्लादेश, पाकिस्तान या Kazakhstan. So which country? Yes, answer of this question कई लोगों ने क्या, सभी ने लगभग सेम आंसर किया। आंसर इज डी, पाकिस्तान को हरा के यहाँ पे जीत हासिल हुई है। बहुत बढ़िया, सो डी यहाँ पे आंसर है 100%। ओके, आजकल पाकिस्तान बड़ी खुशी मना रहा होगा। कनाडा आ, ने जिस तरीके से बवाल क्रिएट कर लिया, लोग भूल गए कि हमारा एक और है कोई जिसके साथ हमारे पंगे चलते रहते हैं। सो फिलहाल कनाडा सारी गालियां सुन रहा है तो बड़ा अच्छा लग रहा होगा, कोई बात नहीं, चलते रहता है। हर कंट्री अपने कुछ ना कुछ पॉलिटिकल एजेंडे लाते रहती है। एक बात याद रखना, Canada's this biggest political agenda is for their elections at the mostly उनके खुद के पॉलिटिकल गेन के लिए ये हरकतें उनकी चलती रहती है। पर ठीक है, आ, कुछ चीजें पता होनी चाहिए और बिल्कुल पता रखिएगा, पर ज्यादा आ, ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज नहीं बनेगी हमारी एग्जाम के लिए अगर एग्जाम की बात की जाए। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं।
In September 2023, who has finished the second in men's javelin event of a Diamond League meeting at Zurich? Okay, चलो बताइएगा। सिंपल है, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है वैसे। के चलो बता दीजिए कि who has finished second in the men's javelin event of the Diamond League meeting at the Zurich. Second number पे कौन आया? के नॉर्मली ये टॉप आते हैं, नॉर्मली यहाँ पे हमेशा एक गोल्ड के साथ आते हैं, इस बार सेकंड नंबर पे आ गए। सो, बात यहाँ पे हो रही है, जी हाँ डेफिनेटली नीरज चोपड़ा साहब की यहाँ पे बात करेंगे। So answer of this question will be A. बड़ा इजी क्वेश्चन है, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था, most of you can easily answer this question. जी हाँ, so answer of this question is A. Yes, चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट, uh, जी हाँ, Recently, who has been appointed as the brand ambassador of Swaraj Tractor? Swaraj Tractor बड़ा फेमस ब्रांड है, 1970s में इस ब्रांड को खड़ा किया गया था, स्वराज ट्रैक्टर्स। तो स्वराज ट्रैक्टर्स के द्वारा किसे रिसेंटली ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया? जी हाँ, फर्स्ट नंबर पे जैक रिपब्लिक के जो प्लेयर है, जैकब वैल्डिर्ज के, वो सबसे टॉप में आए हैं, जैवलिन थ्रो की बात की जाएगी, और सेकंड नंबर पे नीरज चोपड़ा साहब आए हैं। जी हाँ, रिसेंटली किस को ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया स्वराज ट्रैक्टर्स के द्वारा? लेट्स सी, कुछ लोगों ने A is equal to E mention किया है कि धोनी साहब की बात काफी लोग कर रहे हैं। Yes, absolutely right. Answer of this question is Mahendra Singh Dhoni साहब की बात करेंगे। जी हाँ, इंडियन क्रिकेट टीम के कप्तान हुआ करते थे एंड उनको अपॉइंट किया गया है। हाँ, गरुड़ा, आ, अगर एरोस्पेस, गरुड़ा जो कंपनी है, Garuda aerospace company basically drones बनाती है, इस कंपनी के भी ये ब्रांड एम्बेसडर है। और साथ में मास्टर कार्ड, मास्टर कार्ड की एड आती है, देखा होगा आपने, मास्टर कार्ड के एड में भी ये ब्रांड एम्बेसडर है। इसके अलावा म्यूचुअल फंड की एड आती है जिसमें धोनी साहब भी है, सचिन तेंदुलकर साहब भी है, तो वो भी ध्यान रखिएगा। ऐसे चीजों के ऊपर एग्जाम में नॉर्मली कई बार क्वेश्चन बनते हैं। तो यस, ई तो हमारे पास नहीं है, तो A is equal to E वाला यहाँ पे कंसेप्ट इंप्लीमेंट किया गया। To commemorate the birth anniversary of the hockey legend Major Dhyan Chand Saab, 12th National Sports Day was celebrated across India on 29th of August. Which of the following was the theme? इस बार का थीम क्या रखा गया था हमारे नेशनल स्पोर्ट्स डे का? 29th ऑफ अगस्त को ये डे हम लोग ऑब्जर्व करते हैं, तो इस बार का थीम क्या रखा गया था? Meet the champion, nation first, always first, sports are an enabler to an inclusive and fit society, fit India, young India, scoring for people and the planet. So yes, what was the theme for this year? कुछ लोगों ने ए लिखा है, कुछ लोगों ने सी मेंशन किया है कि काफी अलग-अलग आंसर्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। लेट्स सी क्या आंसर बनेगा। चलो गाइस जल्दी आंसर कर दीजिए फटाफट।
यार इसके उसके नाम में क्या रखा है भैया? शेक्सपियर साहब ने भी कहा था नाम क्या पूछ रहे हो, के पोस्ट निकालो बढ़िया से, नाम अपने आप बन जाता है। पूछ के अगर नाम पता करने की नौबत पड़ रही है तो उससे अच्छा सिलेक्ट हो जाओ, पूरी दुनिया आपका तो नाम जानेगी, खुद का नाम भी बताएगी। सो उसमें टाइम बर्बाद मत करना। Yes, answer of this question is right. Sports are enabler to an inclusive fit society. So C is the answer of this question. ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो, so 50% give the right answer. Bhaskar, Amrita, Bhanu, uh, yes, loyal girl, Pankajini, uh, then Sonam, बहुत बढ़िया। यस, uh, मैं क्वेश्चन पूछना चाहूंगा, खेल रत्न अवार्ड जो है कि वो किसे दिया गया था लास्ट टाइम? खेल रत्न अवार्ड जो है इंडिया का सबसे बड़ा अवार्ड हम लोग मानते हैं मेजर ध्यानचंद साहब के नाम पे, तो ये अवार्ड किसे दिया गया, उनका नाम जल्दी से कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। देखते कितने लोग इसका आ, के आ, आंसर करते हैं। यस, फटाफट। शरत कमल साहब की बात करेंगे, अचंता शरत कमल साहब एब्सोल्युटली खेल रत्न अवार्ड से उनको नवाजा गया। वह हमारे देश के टीटी प्लेयर है, टेबल टेनिस प्लेयर है, one of the very very legendary tennis player Achanta Sharath Kamal साहब की बात की जाएगी। एब्सोल्युटली राइट, बहुत बढ़िया। चलो आगे बढ़ते हैं। Which bank has bagged the title rights for the home international series of the BCCI for a sum of rupees 4.2 crore per international game? Can you see? देखो यहां पे 4.2 करोड़ पर इंटरनेशनल गेम के हिसाब से यहां पे टाइटल राइट्स मिले हैं। सो, जो भी इंडिया के अंदर इंटरनेशनल मैचेस होगी उन मैचेस का टाइटल स्पॉन्सरशिप अभी इनके पास चला गया है। के सो कौन है? SBI, HDFC, bank of Baroda, ICICI या आईडीएफसी फर्स्ट बैंक? के यस, लेट्स सी, 56 मैचेस की बात हो रही है, बिल्कुल बिल्कुल ओके। पर कभी-कभी ना बीसीसीआई बीच में कोई सीरीज डाल भी देती है के सो, बदलाव भी हो सकते हैं, तो इसीलिए पर मैच 4.2 करोड़ का ये डील है बीसीसीआई के साथ टाइटल स्पॉन्सरशिप को लेके। ओके, अगेन ये जो है ये ब्रॉडकास्टिंग के राइट्स नहीं है। ब्रॉडकास्टिंग के rights is a completely different concept, वो अलग कंसेप्ट है कि डिजिटली कौन दिखाएगा, टीवी पे कौन दिखाएगा, उसकी तो बात ही छोड़ दीजिए। ये केवल है कि मैच का एक टाइटल स्पॉन्सरशिप मिलती है, एडवर्टाइज हो जाती है आपकी, तो वो है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की बात करेंगे। सो आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, इनको ये स्पॉन्सरशिप के राइट्स मिले। एक और क्वेश्चन पूछ लूं मैं, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के एमडी सीईओ साहब का नाम कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए। कमर्शियल बैंक है, this bank is a commercial bank. Bimal Jalan committee के रिकमेंडेशन पे दो कमर्शियल बैंक्स को लाइसेंस मिले थे, IDFC first and the Bandhan bank, उसमें से इस बैंक की बात हो रही है। सो हु इज द फिलहाल एमडी सीईओ ऑफ दिस बैंक? इस बैंक के एमडी सीईओ साहब का नाम जल्दी से कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। ई नहीं है इसलिए हमने ए मार्क किया हुआ है। आ, वी विद्यानाथन सर की बात करेंगे, absolutely right, V Vaidyanathan sir ये आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के हेड है, इंचार्ज है अभी के कंडीशन में। बीसीसीआई के प्रेसिडेंट कौन है? Who is the president of the BCCI? उनका भी नाम एक बार कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए कि हमारे देश के या वर्ल्ड के सबसे बड़े क्रिकेट बोर्ड के हेड कौन है, प्रेसिडेंट कौन है, उनका भी नाम एक बार कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। जी हाँ, रॉजर बिन्नी सर की बात करते हैं, बिल्कुल बहुत बढ़िया, पर रॉजर बिन्नी सर बिल्कुल दिखते नहीं है, उनके जगह दिख जाते हैं हमारे, अ, बीसीसीआई के सेक्रेटरी, अ, जिनका नाम है जय शाह साहब। सो कई बार स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए क्वेश्चन पूछ लिया। जय शाह साहब ये बीसीसीआई के सेक्रेटरी के अलावा जो एशियन क्रिकेट, अ, काउंसिल अभी एशिया कप हुआ उसके वो प्रेसिडेंट है, उसके वो प्रेसिडेंट है और बीसीसीआई के वो सेक्रेटरी है। जय शाह साहब की बात की मैंने। चलो, recently who has been who become the fifth Indian main single player to secure medal at the BWF World Badminton Championship held in Denmark. Denmark में चैंपियनशिप खेली गई, इस चैंपियनशिप के अंदर इंडिया के कौन से सिंगल प्लेयर है जिनको यहां पे जीत हासिल हुई है? चलो आंसर कर दीजिएगा। श्रीकांत कदम्बी की बात करेंगे, चिराग शेट्टी, लक्ष्य सेन, एच एस प्रणय या फिर B Sai Praneeth. So who is that badminton player? That is a question in front of you. जी हाँ, आंसर यहाँ पे ए और डी पे आ रहा है। कुछ लोगों ने ए लिखा हुआ है, कुछ लोगों का कहना है कि डी है, आ, या दो बज गए, इनको भी बोल दीजिए कोई ना कोई के नहीं ए और डी में ही हम रहने वाले हैं, ऐसा सबका कहना है। So let's see what can be the answer. Answer of this question is H S Prannoy साहब की बात करेंगे, इनको रिसेंटली जीत हासिल हुई है। इन्होंने रिसेंटली डेनमार्क के इस वर्ल्ड वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप के अंदर मेडल सिक्योर किया हुआ है। एब्सोल्युटली राइट, ओके, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, राइट आंसर। कौन सा मेडल है कोई बताएगा? विच मेडल ही सिक्योर्ड, वो भी एक बार कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा, बिकॉज मेडल कौन सा ये नहीं बताया। तो रेसर सिद्धांत, आर एस, भानु, पंकजिनी, पूजा, बहुत बढ़िया, very good, absolutely right. So which medal जल्दी से कमेंट सेक्शन में वो भी एक बार बता दीजिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। सिल्वर है, ब्रॉन्ज है, गोल्ड है। गोल्ड होता तो वैसे सब लोग जान ही लेते, पर कौन सा मेडल यहां पे मिला हुआ है एक बार बता दीजिएगा। जी हाँ, bronze medal, absolutely right, bronze medal की बात करेंगे, वेरी गुड। यार ये सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर कर दो। अभी थोड़ी देर पहले हमारी बात हुई कि आ, कौन से डे को हम लोग नेशनल स्पोर्ट्स डे ऑब्जर्व करते हैं, जस्ट अभी हमारी इसको लेके बात हुई थी, तो फटाफट आंसर कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए, सिंपल क्वेश्चन है। और साथ में एक बार वापस थीम बता दीजिए कि थीम क्या है।
यस, थीम एक बार डाल दो कमेंट सेक्शन के अंदर, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा कि, अ, तब तक हम आगे बढ़ते हैं। आंसर तो आप सबका सही रहेगा, गलत तो नहीं होने वाला है, ठीक है। यस, फिर भी किसी ने गलत मार्क कर दिया, नहीं भाई नहीं। Bhaskar, racer, Pankajini, Khushboo, Tushar, Shalini, Payal, very good. Infosys appointed whom as its ambassador for companies digital innovation. So Infosys के द्वारा दो टेनिस प्लेयर्स है जिनको एम्बेसडर के तौर पे अपॉइंट किया गया, मेल एंड फीमेल। सो यहां पे मेल प्लेयर का नाम पूछा है, फीमेल, फीमेल प्लेयर का नाम भी कमेंट सेक्शन में डालिएगा। सो इन्फोसिस इंडिया का बड़ा फेमस आईटी कंपनी है, वर्ल्ड लेवल पे काम करता है एंड इन्होंने रिसेंटली दो टेनिस प्लेयर्स को ब्रांड एम्बेसडर के तौर पे अपॉइंट किया। मेल का नाम पूछा है, फीमेल का नाम आप कमेंट सेक्शन में जरूर डालिएगा। के जी हाँ, Iga Swiatek from, uh, Poland. Yes, Iga Swiatek from the Poland, she is the brand ambassador when it comes to female. And male की बात करेंगे तो राफा साहब की बात की जाएगी, राफेल नडाल स्पेन से बिलोंग करते हैं, जी हाँ, इनको एम्बेसडर अपॉइंट किया गया। और फीमेल कैटेगरी की बात की जाए तो Iga Swiatek and she is from Poland. Tennis player के कंट्रीज के नामों के तरफ ध्यान रखिए, वहां पे भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। चलो, कार्लोस अल्कराज एंड नोवाक जोकोविच बड़े फेमस चल रहे हैं। नोवाक जोकोविच अभी रिसेंटली, आ, चैंपियनशिप भी जीते हैं, तो जल्दी बता दीजिए ये दोनों कौन से कंट्री से बिलोंग करते हैं। ये तो स्पेन से है, नोवाक जोकोविच and Carlos Alcaraz very famous tennis player. इन दोनों की भी कंट्रीज कमेंट सेक्शन में डालिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। ओके, यस, कार्लोस अल्कराज साहब की बात करते हैं तो ही बिलोंग्स टू स्पेन, ये भी स्पेन से ही बिलोंग करते हैं। और नोवाक जोकोविच की बात करेंगे so he belongs to Serbia, Serbia से बिलोंग करते हैं। एब्सोल्युटली राइट, बहुत बढ़िया। Who among the following has finished the fifth in the women's trap final as at the ISSF World Championship and secured shooting spot for India in the Paris Olympics? अभी जो चैंपियनशिप चल रही है अलग-अलग स्पोर्ट्स, अ, या अलग-अलग गेम्स की, इसकी एक और खासियत है, जैसे यहाँ पे शूटिंग चैंपियनशिप की बात की जाएगी तो अगर यहाँ पे आप अच्छा तरीके से एक अपना रैंक लाते हो तो पेरिस ओलंपिक में आपको एंट्री मिल जाएगी, पेरिस ओलंपिक आने वाला है और इसीलिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है। तो अयोनिका पॉल, अवनी लेखारा, राजेश्वरी कुमारी, पूजा घातकर या एल एलावनील वेरिवान के, सो किसे यहाँ पे चांस मिला है? Answer of this question is C. C यहां पे आपका आंसर बन जाता है, ध्यान रखिएगा। Again a very important, 100% of you give the right answer. Sports में मेरे ख्याल से बड़ा तगड़ा जा रहा है, सभी के आंसर लगभग सही आ रहे हैं, क्या बात है, वेरी गुड। आगे बढ़ेंगे, ओके चलो नेक्स्ट। बाय द वे ये चैंपियनशिप कहां पे खेली गई? बाकू अजरबैजान के अंदर चैंपियनशिप खेली गई। ये भी एक क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में बन सकता है।
Who has won the 100 meters world title at the World Athletics Championship Budapest? Okay, Budapest में वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप थी, यहाँ पे किसे गोल्ड मेडल मिला हुआ है? 100 मीटर्स का टाइटल उनके पास है। Fraser Pryce, Shericka Jackson, Noah Lyles, Sha'Carri Richardson या Griffith Joyner. So who got this world title in 100 metres? Female category की बात हो रही है, किसे इस, ये टाइटल मिला हुआ है? जी हाँ, जल्दी आंसर कर दीजिएगा। यस, डी और सी और बी और ए, काफी लोगों ने डी मार्क किया हुआ है। जी हाँ, यहाँ पे बात की जाएगी शाकैरी रिचर्डसन की, यूएस के प्लेयर है and she won this title, इनके द्वारा ये टाइटल जीता गया। जी हाँ, answer of this question is D. बहुत बढ़िया, 71.43% give the right answer. जी हाँ, answer of this question is D, she is from USA, ये भी पॉइंट याद रखिएगा। Which Indian shooter won the gold medal in the men's 25 meters, uh, standard pistol shooting event at World Championship in Baku? अब इसी चैंपियनशिप के एक महिला प्लेयर की बात हमने थोड़ी देर पहले की थी। अब यहाँ पे पूछा गया है कि किसे यहाँ पे गोल्ड मेडल मिला है 25 metres standard pistol shooting. Sanjeev Rajput, Deepak Kumar, Vijay Kumar, अ, अमनप्रीत सिंह या Anish Banwal. Who got the championship और who got the medal over here? जी हाँ, यस, डी, अ, काफी लोगों ने डी मेंशन किया हुआ है। So answer of this question is, uh, yes, yes, Amanpreet साहब की बात करेंगे। Amanpreet Singh got the medal over here, so D is the answer of this question, absolutely right. ठीक है, 100% of you give the right answer. Yes, very good. Who has been declared the national icon of Election Commission of India to create the awareness among the voters and encourage their participation? Very, very simple question, बहुत easy question है। National, uh, uh, icon के तौर पे इनको लॉन्च किया, यहाँ पे अपॉइंट किया गया इलेक्शन कमीशन के द्वारा। सचिन तेंदुलकर, महेंद्र सिंह धोनी, अजय देवगन, विद्या बालन, अमिताभ बच्चन। अब हम स्पोर्ट्स सेक्शन की बात कर रहे हैं, स्पोर्ट्स के अंदर हम इसे पढ़ रहे हैं तो ऑब्वियसली इन दो में से रहेगा। ओके, जबा केसरी करके आप शायद स्पोर्ट्स प्लेयर ना बन पाए, बट, अ, तो इसीलिए नीचे वालों को तो छोड़ दीजिए, ऊपर की बात करते हैं। जी हाँ, answer of this question is, is very simple. वैसे सचिन तेंदुलकर साहब की बात करेंगे, सचिन तेंदुलकर साहब को भारत रत्न भी मिल चुका है, सचिन तेंदुलकर साहब राज्यसभा के मेंबर भी रह चुके हैं, सो लेजेंडरी प्लेयर है, no doubt about that, and icon, truly he is the icon of, uh, not only Indian cricket, the whole Indian sports, and he is been appointed as a new icon. चलो मुझे एक बात बताइए, Uh, who is the chief election commissioner of India? India के चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? उनका नाम जल्दी से कमेंट सेक्शन के अंदर डाल दीजिए कि कौन है हमारे देश के चीफ इलेक्शन कमिश्नर। ठीक है, <clears throat> यस, जल्दी से राजीव कुमार साहब की बात की जाएगी। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। Which Zimbabwean cricketer passed away at the age of 14 after the prolonged battle with the cancer? Cancer के साथ उनका बैटल था। ओके चलो सॉरी, इसका पहले आंसर देख लेते हैं, 100% सही था, यहाँ पे बता दीजिएगा। सो, बड़े फेमस जिम्बाब्वे के, ये भी जिम्बाब्वे के कप्तान भी हुआ करते थे, very wonderful captain, the faster bowler. और ये जब जिम्बाब्वे क्रिकेट टीम के कप्तान थे तो जिम्बाब्वे क्रिकेट टीम अलग लेवल पे थी। इंडिया को भी इन्होंने हराया था और इंडिया में जब ये टेस्ट खेलने आते थे तो भाई इंडिया की बड़ी हालत खराब होती थी। बड़े अमेजिंग प्लेयर थे, कप्तान थे और जिनका रिसेंटली देहांत भी हुआ। Yes, answer of this person is Heath Streak की बात करेंगे। आ, सो काफी सालों से ये कैंसर से जूझ रहे थे और इनका भी रिसेंटली देहांत हुआ, ध्यान रखिएगा। सो आंसर यहाँ पे आपका बन जाएगा C for this particular question. ठीक है, वेरी गुड, लगभग सभी का आंसर सही है। Tushar, Bhaskar, Pankajini, very good. Recently the Indian junior men's hockey team secured a victory over emerging triumphant in the four nation tournament held in the Germany. चलो बता दीजिएगा, देख लेते कितना लोग सही आंसर करते हैं। So Indian junior men's hockey team secure the victory over, किस कंट्री को हरा के हमें यहाँ पे जीत हासिल हुई है। हॉकी टीम की बात है, जर्मनी के अंदर चैंपियनशिप खेली गई। सो हमारी हॉकी टीम वैसे भी काफी बेहतरीन परफॉर्म कर रही है, चाहे मेल फीमेल हो, जूनियर हो। So Australia, England, Germany, Spain और मलेशिया, कौन सी कंट्री जिनको हरा के जर्मनी के इस टूर्नामेंट में हमें जीत हासिल हुई है। कई लोगों ने ऑस्ट्रेलिया मेंशन किया हुआ है, आ, कुछ लोगों ने E is equal to A Malaysia की भी बात यहाँ पे की हुई है और किसी ने कहा कि भाई इसे स्किप कर देते हैं। So answer of this question is England. Okay, so England को यहाँ पे हमने 4-0 से हराया। ओके, अब बाकी भी कंट्रीज कई बार खेल लेती है, थोड़ा कभी-कभी खेल लेती है और उनको भी हम हरा देते हैं। तो यहाँ पे इंग्लैंड को हरा के ये चैंपियनशिप मिली है। So again the championship was in Germany, तो लोकेशन भी पूछ सकते हैं जर्मनी के अंदर और किसे हराया, ध्यान रखिएगा। यस, स्किप यहाँ पे बेटर था, बिल्कुल सही है, यहाँ पे स्किप बेटर था, बट एग्जाम में कर लो, यहाँ पे आंसर करो, गलती हो गई कोई दिक्कत नहीं है, बट जब एग्जाम की बात करेंगे तो वहां पे ध्यान रखिएगा। चलो देखते हैं कोई भूला बिसरा है जिसने यहाँ पे इंग्लैंड मार्क किया होगा। इंग्लैंड का ऑप्शन क्या था, बी। ओके, सो एक बार देख लेते हैं, आ, कोई भूला बिसरा नहीं था, ओके कोई बात नहीं। What is the India's position in the 16th International Olympiad and on Astronomy and Astrophysics held Poland uh, in the August 10th and 12th? वैसे ये, uh, हम बात करेंगे, ये तो स्पोर्ट्स वाला क्वेश्चन नहीं बनता है, ठीक है, बट ठीक है चलो कोई बात नहीं। एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोफिजिक्स के अंदर जो ओलंपियाड पोलैंड के अंदर ऑर्गेनाइज किया गया, वहां पे इंडिया की पोजीशन क्या थी? 10th, 5th, 18th, 2nd and 21st। वैसे स्पोर्ट्स वाला क्वेश्चन नहीं है, ओलंपियाड है।
एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोफिजिक्स का। बड़े पढ़ाकू लोग होते हैं इसके अंदर, बड़े स्टूडियस से लोग होते हैं, तो उनकी यहाँ पे बात की जाती है। जी हाँ, answer of this question is second number पे इंडिया ने फिनिश किया with four gold medals. Absolutely right, very good, बहुत बढ़िया आंसर रहा है आप लोगों का। चलो एक बार, आ, पोल देख लेते हैं, hundred percent of you give the right answer, बहुत बढ़िया, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। मैं आगे बढ़ता हूं, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं। Which Indian chess player entered into the FIDE Chess World Cup final? अब इसका अगर आंसर ना दो तो छोड़ दो फिर, के चेस तो कभी खेलना ही मत, एग्जाम भी मत देना, ठीक है। सो फाइनल में कौन पहुंचा था? ऑब्वियसली मैग्नस कार्लसन साहब ने इनको हरा दिया, बट, uh, काफी इंपॉर्टेंट है। चलो बताइए। Yeah, answer of this question is very good. Answer is R Praggnanandhaa साहब की बात करेंगे। एक और question, how many grand masters we have, कितने ग्रैंड मास्टर्स हमारे पास है और रिसेंट ग्रैंड मास्टर का नाम बताइए कमेंट सेक्शन में। ये पहले भी पूछ चुका हूं, वापस एक बार पूछ रहा हूं कि how many grand masters we have and the name of 83rd grand master, जल्दी बता दीजिएगा। यस, वेरी गुड भाई, आप एग्जाम दे सकते हो, हम तो बस मजाक कर रहे थे, हम थोड़ी ना आपको रोकने वाले हैं। बिल्कुल बिल्कुल, आप बिल्कुल एग्जाम दो। यस, सो आर प्रज्ञानंद साहब की बात यहाँ पे करेंगे। जी हाँ, हंड्रेड परसेंट। आदित्य सामंत सर की बात करेंगे। यस, आदित्य सामंत सर की यहाँ पे बात की जाएगी, एब्सोल्युटली राइट, ठीक है। <clears throat> चलो, which nation has won the finals of women's world cup 2023? देखिए मैम, जब आप कोई एग्जाम देते हो और उस एग्जाम में अगर सेक्शनल टाइमिंग वाला कंसेप्ट है, सेक्शनल टाइमिंग वाला सीन है, तो वो सेक्शन खत्म होने के बाद ही आप फिर नेक्स्ट सेक्शन पे जा सकते हो। कुछ एग्जाम्स ऐसी होती है जहाँ पे सेक्शनल टाइमिंग वाला कंसेप्ट नहीं होता है, वहां पे आप चूज कर सकते हो, बट अगर सेक्शनल टाइमिंग वाला कंसेप्ट है तो बिल्कुल वो सेक्शन खत्म होगा उसी के बाद, भले आपने कितने भी जल्दी सॉल्व क्यों ना किया हो, पर वो टाइमिंग खत्म होने के बाद ही फिर आप दूसरे जगह जा सकते हो। सो वहां पे वो फ्रीडम नहीं रहता है वक्त यूज करने का। जी हाँ, ये एक इशू कई बार एग्जाम्स में आता है, तो आपको रुकना पड़ेगा, सब्र करना पड़ेगा, and then you can go. जी हाँ, ये आरआरबी क्लर्क में आया था, बिल्कुल सही बात है। So answer of this question is Spain. Spain की बात करते हैं, इंग्लैंड को हरा के स्पेन को यहाँ पे जीत हासिल हुई थी। सबका हॉट फेवरेट इंग्लैंड का टीम था, सबका हॉट फेवरेट था कि इंग्लैंड ही जीतेगा, सभी को लगा था, इवन स्पेन को भी शायद लगा होगा, पर जिस तरीके से यहाँ पे स्पेन के टीम ने जीत हासिल की तो क्वेश्चन तो बनता था, बिकॉज बड़ा शॉकिंग रिजल्ट मिला था पूरे दुनिया को, याद रखिए।
मेंस वर्ल्ड कप किसके द्वारा जीता गया? यहां पे तो महिलाओं के वर्ल्ड कप की बात हो रही है, जो पुरुषों का वर्ल्ड कप था वो किसके द्वारा जीता गया था और कौन से कंट्री में वो वर्ल्ड कप खेला गया था, एक बार कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। सिंपल क्वेश्चन पूछ रहा हूं बट क्या है पूछना जरूरी होता है। अर्जेंटीना के द्वारा जीता गया था, किस कंट्री में उसे खेला गया, कोई बताएगा किस कंट्री के अंदर उसे खेला गया था, एक बार वो भी कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए। जी हाँ, कतार के अंदर उस वर्ल्ड कप को ऑर्गेनाइज किया गया था। यहां पे आपका आंसर स्पेन है। के so A was the answer of this question, 100%। Which Indian player clinched the gold medal in under 17 category of the 30th Asian Junior Squash Individual Championship held in China? China के अंदर चैंपियनशिप ऑर्गेनाइज की गई। बाय द वे, ये जो प्लेयर है जिनका नाम यहां पे रहेगा, she is the youngest player to play the Commonwealth Games. Commonwealth Games में खेलने वाले सबसे यंगेस्ट प्लेयर का भी किताब इनके पास है। स्क्वैश प्लेयर है, स्क्वैश इस गेम में uh, इनकी महारत है, इसी गेम में खेलते हैं और कॉमनवेल्थ गेम्स के सबसे यंगेस्ट प्लेयर का भी किताब इनके पास है। So give me the name of the player, जल्दी आंसर कर दीजिएगा। Answer of this question is Anahat Singh की बात करेंगे, so E is the answer. Okay, so Anahat defeated the Hong Kong's Ina Kwong in 3-1 in the final to the gold medal. Okay, ध्यान रखिएगा, मैंने इसीलिए आपको हिंट दी थी बिकॉज ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था लास्ट टाइम कॉमनवेल्थ गेम्स के बाद कि सबसे youngest player ever played the Commonwealth all over the world and नाम उनका ये है, ध्यान रखिएगा। So yes, answer of this question is E तो नहीं है, तो E is equal to A पे हम लोग मार्क कर लेते हैं। चलो बहुत बढ़िया, काफी लोगों ने डी मार्क किया था, but I guess I don't know. चलो, which of the following wrestler has been handed 1 year ban by the India's National Anti-Doping Agency due to 3 whereabouts failures? चलो बताइएगा कि नाडा, नाडा की बात हो रही है। नाडा बेसिकली अगर आप कोई ऐसे मेडिसिन या कोई ऐसे ड्रग्स लेते हो जो स्पोर्ट्स के लिए अलाउड नहीं है तो आपके ऊपर बैन लगता है। तो रिसेंटली किस प्लेयर के ऊपर नाडा के द्वारा बैन लगाया गया? नाडा ये इंडिया की एजेंसी है, वाडा ये वर्ल्ड की एजेंसी है। वाडा का हेडक्वार्टर जी हाँ वहीं पे है जहां पे फिलहाल हमारे झगड़े चल रहे हैं कनाडा के अंदर, वाडा का हेडक्वार्टर है, NADA's headquarter is in New Delhi. Sunil Shetty साहब ब्रांड एम्बेसडर है नाडा के। सुनील शेट्टी साहब जी हाँ, he is the brand ambassador of NADA, ये भी पॉइंट याद रखेगा। और रिसेंटली जिनके ऊपर बैन लगा, सीमा बिस्ला की बात करेंगे जिनके ऊपर रिसेंटली बैन लगाया गया। वेरी गुड, चलो, Who become the first Indian wrestler to win the gold at under 20 World Championship since 19 after edging past Russia's Eldar in 61st kg final? चलो बता दीजिएगा इनका, इसका आंसर क्या है। के सो रशिया के प्लेयर है एल्दार अखमुदीनोव, इनको हरा के किसे यहाँ पे गोल्ड मेडल मिला। पहली बार अंडर 20 में गोल्ड मेडल मिला है। मोहित कुमार, सागर जगलान, जयदीप अंतिम पंघाल, रोहित दहिया, काफी बड़े बड़े नाम है, काफी बड़े बड़े प्लेयर्स के नाम है, पर यहाँ पे जीत किसे हासिल हुई है? रशिया के प्लेयर को हरा के। डी मेंशन किया है, अंतिम पंघाल की यहाँ पे बात की गई, पंघाल की बात यहाँ पे की गई है। आंसर इज मोहित कुमार साहब की बात करते हैं। मैंने कहा था देखो एक ना एक बहुत बड़ी गलती ये होती है कि गलती पता है क्या होती है, कुछ नाम ऐसे बड़े फेमस होते हैं उस फील्ड के, ये नाम हमने कभी ना कभी सुने होते हैं, तो हमें लगता है कि यही आंसर है, हम मार्क कर देते हैं। यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, आपने अपना एक गेस लगाया। एग्जाम में गलती मत करना, एग्जाम में गलती मत करना। अगर आपको पता है कि इस पर्टिकुलर इवेंट का विजेता कौन है तो मार्क करो। अगर आप, आपको यह लग रहा है कि मैंने किसी का नाम तो सुना था, मैं इस पर्सन को जानता हूं कि बट उसने ये चैंपियनशिप जीती कि नहीं जीती, ये आपने अगर नहीं पढ़ा है तो बी ऑनेस्ट विथ योरसेल्फ, खुद के साथ एक ऑनेस्टी दिखाइए ना। फिर लोग कहते हैं कि हमने पढ़ा ही नहीं, हमने देखा ही नहीं, हमने यही नहीं किया। यार पढ़ते वक्त शायद सो रहे थे, नींद ले रहे थे, तो इसलिए पता नहीं था, ध्यान रखिएगा कि तो याद रखो ये गलती एग्जाम में मत कीजिए। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। Who has become the following leads uh, Indian contingent in the World Athletic Championship 2023? By the way, Bhanuraj, very good last question का आप अकेले आंसर देने वाले थे, मैं आपका नाम लेना भूल गया, पर बहुत बढ़िया। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप के अंदर इंडियन कंटीजेंट को किसके द्वारा लीड किया गया? सिंपल क्वेश्चन है, इसका आंसर सभी का सही आना चाहिए कि भाई कौन है जो इंडियन टीम को लीड करेगा इस सिचुएशन में, और फिलहाल इंडिया के सबसे बेस्ट एथलीट है वही इंडिया को लीड करेंगे। And E is equal to A, ऐसा कई लोगों का आंसर यहाँ पे डेफिनेटली रहेगा, तो आंसर इज नीरज चोपड़ा साहब। So E is equal to A वाला कंसेप्ट यहाँ पे हम इंप्लीमेंट करेंगे, तो उन्होंने ही इंडियन कंटीजेंट को यहाँ पे लीड किया। यस, बहुत बढ़िया। सो बुडापेस्ट के अंदर इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। The world badminton championship 2023 is scheduled at, simple है यार, अभी थोड़ी देर पहले हम डिस्कस भी किए थे, थोड़ी देर पहले हम इसके बारे में डिस्कस किए, इंडिया के एक प्लेयर को ब्रॉन्ज मेडल मिला हुआ है इसी चैंपियनशिप के अंदर। तो वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप कहां पे ऑर्गेनाइज की गई थी? डेनमार्क, स्विट्जरलैंड, यूएसए, इंडिया या फिर जापान, किस कंट्री में इसे ऑर्गेनाइज किया गया था? जस्ट थोड़ी देर पहले क्वेश्चन इसी टॉपिक पे डिस्कस किया जहां पे एच एस प्रणय साहब को ब्रॉन्ज मेडल मिला हुआ है। So yes, answer of this question is Denmark, no doubt about that. तो थोड़ा ये भी ध्यान रखिए, क्वेश्चन नॉर्मली इसी तरीके से एग्जाम में भी देखने को मिलते हैं।
India's Anupriya Veliyath and Sean Ganguly have won the bronze and silver medal respectively in the junior 400 meter individual med, uh, medley at the 23 Commonwealth Youth Games held in. Commonwealth Youth Games कहां पे ऑर्गेनाइज किए गए, ये क्वेश्चन यहां पे पूछा गया। एक और क्वेश्चन पूछ लेता हूं, अभी एशियन गेम्स की शुरुआत हो रही है। एशियन गेम्स के अंदर क्रिकेट, फुटबॉल की मैचेस ऑलरेडी स्टार्ट हो गई और जो एशियन गेम्स है ऑफिशियली 25 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा। सो एशियन गेम्स कौन से कंट्री में हो रहे हैं ये भी बता दीजिएगा जगह के साथ। और यहाँ पे कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स की बात हो रही है, Glasgow, Queensland, Birmingham, Trinidad and Victoria. So कहां पे इसे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है? आंसर कई लोगों ने यहाँ पे डी लिखा हुआ है, त्रिनबागो, स्पेन की बात कई सारे लोग कर रहे हैं। एशियन गेम्स की शुरुआत हो रही है। एशियन गेम्स के जो बड़े-बड़े इवेंट्स है क्रिकेट, फुटबॉल, वो ऑलरेडी स्टार्ट हो गए, ऑफिशियली वो स्टार्ट होगा, तो वो कहां पे खेला जाएगा? Hangzhou China, yes absolutely, Hangzhou China के अंदर एशियन गेम्स खेले जाएंगे। और कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स की बात करेंगे तो इसे, अ, स्पेन के अंदर ऑर्गेनाइज किया गया था। So D is the answer of this question. Bhaskar, Shalini, Sneha, Samriddhi, बहुत बढ़िया। <clears throat> Narendra Modi sir has lauded the performance of Indian athlete at World University Games with a record-breaking 26 medals, including 11 golds, 5 silvers, 10 bronze. Which edition of the World University Games was held? कौन सा एडिशन ऑर्गेनाइज किया गया था वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स का और कहां पे? जगह भी एक बार कमेंट सेक्शन में डालिएगा। तो हमने, अ, यूथ, अ, कॉमनवेल्थ गेम्स की जगह देखी, हमने बात की एशियन गेम्स जो अभी स्टार्ट हो रहा है, और हमने बात की, अ, अब यहां पे हम बात करेंगे यूनिवर्सिटी गेम्स जहां पे इंडिया को 26 मेडल्स मिले, जिसमें से 11 गोल्ड मेडल है। तो कौन से नंबर का ये गेम था और साथ में इसे कहां पे ऑर्गेनाइज किया गया? के जी answer of this question is thirty first, uh, uh, number का गेम था and it was organised none other than yes China. China के अंदर इसे ऑर्गेनाइज किया गया था, absolutely right. Okay, so Chengdu is the name of the place in China जहां पे इसे ऑर्गेनाइज किया गया। So answer of this question is C. बहुत बढ़िया। So 100% give the right answer. मेरे ख्याल से लोकेशन को लेके थोड़ी गड़बड़ थी, पर याद रखिए इसे भी चाइना में ऑर्गेनाइज किया गया था। Recently, which tech giant has ce- celebrated the 109th birth anniversary of Willy Bruin, a transgender cyclist from Belgium? Belgium के ट्रांसजेंडर साइकिलिस्ट है कि इनको रिसेंटली सेलिब्रेट, इनकी बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई बाय हुम। नॉर्मली, अ, किसी भी पर्सन की एनिवर्सरी होती है तो ये सेलिब्रेट करते हैं हमेशा, के डूडल बनता है, हमेशा सेलिब्रेट करते हैं। सो अमेजॉन, गूगल, आईबीएम, एक्सेंचर, विप्रो, बहुत इजी है और मैंने आपको हिंट भी दे दी। दूसरा, इनके नाम की तरफ ध्यान रखेगा, विली ब्रोइन की बात करेंगे, बेल्जियम के ट्रांसजेंडर साइकिलिस्ट, अ, एंड पहली बार इन्होंने इंटरनेशनली रिप्रेजेंट किया था, being a transgender, that's why बड़े फेमस बन गए। And answer of this question is but obvious है, गूगल की यहां पे बात करेंगे। Yes absolutely right. सो 94.12% आरएस रेसर शीतल खुशबू भानु, बहुत बढ़िया। Recently, which England player announced his retirement from the cricket after the Ashes series? Ashes series ये दो लेजेंडरी कंट्रीज के बीच में खेली जाती है जो क्रिकेट में बड़े महान कंट्रीज मानते हैं। सो जल्दी बताइए इंग्लैंड और कौन सी कंट्री है जिनके बीच में एशेज सीरीज खेली जाती है। इस बार ये सीरीज इंग्लैंड में खेली गई और उसके बाद एक बड़े महान फास्टर बॉलर ने अपना रिटायरमेंट, अपने शूज को हैंग कर दिया कि भाई इसके बाद मैं नहीं खेलूंगा। जी ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में ये सीरीज होती है। और स्टुअर्ट ब्रॉड की बात करेंगे, जी हाँ, ये स्टुअर्ट ब्रॉड इंडियन को ज्यादा इसलिए पता बिकॉज युवराज सिंह साहब ने इनको 6 छक्के मारे थे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर। बट उसके बाद जो ये खतरनाक बॉलर बने हैं तो इन्होंने काफी लोगों की नींद हराम करके रखी थी और finally he decided to retire from the international cricket. तो 167 टेस्ट मैचेस इन्होंने खेली, 602 विकेट इन्होंने लिए हुए हैं। सो काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस इनका रहा है और इंग्लैंड के लिए खेलते थे। ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड इनके बीच में एशेज सीरीज होती है, बड़ा बेहतरीन टेस्ट चैम-, टेस्ट मैचेस का ये एक सीरीज होता है जिसमें इस बार ऑस्ट्रेलिया ने उस सीरीज को अपने पास रखा है। यस, सो आंसर यहाँ पे Stuart Broad, B is the answer of this question. जी हाँ, सो 93.33% give the right answer, racer Jason Pankajini, बहुत बढ़िया। Identify the new slogan for the Olympic and Paralympic Games Paris 2024. So नया स्लोगन क्या है ओलंपिक और पैरालंपिक गेम्स के लिए, चलो बता दीजिएगा। यस, यहाँ पे 2023 चाहिए था कि चलो कोई बात नहीं। Held your hope high, games wide open, faster, higher, stronger, together, together for a shared future and new world. Yes, anyone? जी हाँ, क्या आंसर रहेगा? Answer of this question is B, games wide open. Yes absolutely right, बहुत बढ़िया, सही आंसर आपका रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं। Who won the Belgium F1 Grand Prix and extended his historic win? Uh, Belgium Grand Prix की बात हो रही है, किसके द्वारा ये जीता गया? के सिंपल है, एफ वन रेसिंग की बात हो रही है। एफ वन रेसिंग में आजकल एक नाम बड़ा चर्चा में चल रहा है, लास्ट ईयर भी ये चैंपियन थे और इस बार भी ऑलमोस्ट यही चैंपियन रहेंगे। So who won this championship, sorry who won this, uh, this particular race?
Sergio Perez, Charles Leclerc, Sebastian Vettel, Max Verstappen, none of the above. By the way, जिनका नाम आपने यहाँ पे मेंशन किया वो कौन से टीम के लिए खेलते हैं, एक बार ये भी बता दीजिएगा। कि यस, मैक्स वेस्टैपन की बात करेंगे, no doubt about that, okay, and he won the race. So फिलहाल मैक्स वेस्टैपन साहब के तारे बड़े बुलंदी में चल रहे हैं जब एफ वन रेसिंग की बात करेंगे। रेडबुल के लिए रेस करते हैं, बेल्जियम के सिटीजन है और रेडबुल के लिए रेस करते हैं। सो, uh, लास्ट ईयर भी ये चैंपियन थे, uh, एफ वन रेसिंग के, इस बार भी ऑलमोस्ट यही चैंपियन रहेंगे। Who has, uh, Coca-Cola signed for promoting the Limca Sports? Coca-Cola का ब्रांड है and the brand is called as a Limca Sports. So इस Limca Sports को रिसेंटली, uh, कौन एंडोर्स करने वाला है? कैटरीना कैफ, रोहित शर्मा, नीरज चोपड़ा, पीवी सिंधु, विराट कोहली। ओके, तो यहाँ पे चार स्पोर्ट्स प्लेयर्स के नाम दिख रहे हैं। कैफ, uh, कैटरीना कैफ ऑब्वियसली अदाकारा है, तो यहाँ पे चार प्लेयर्स के नाम है, इसमें से कौन है? जी हाँ, लिम्का स्पोर्ट्स की बात हो रही है, जल्दी से आंसर कर दीजिएगा। जी हाँ, आजकल हर जगह पे जिनका नाम रहता है, नीरज चोपड़ा साहब की बात करेंगे, बिल्कुल absolutely right. So C is the answer of this particular question. Yes, बहुत बढ़िया। Uh, which Indian city is hosting 2023 chess olympiad? मेरे ख्याल से पुराना क्वेश्चन है, ये ऑलरेडी हमने होस्ट कर लिया है। चेस ओलंपियाड इंडिया में कहां पे होस्ट किया गया था? महाबलीपुरम के वहां पे कुछ, आ, कुछ गेम्स हुए और कुछ गेम्स इस पर्टिकुलर सिटी के अंदर हुए। सो ऑलरेडी ये हो गया है, तो इज में नहीं, ये वॉज में क्वेश्चन बनना चाहिए था, पर कोई बात नहीं, इंग्लिश की गलतियां बाद में निकाल लेंगे, बट आंसर कर दीजिएगा। जी हाँ, एब्सोल्युटली राइट। वैसे पूरे, अ, इंडिया में सबसे ज्यादा अगर चेस कहीं पे खेला जाता है, सबसे ज्यादा ग्रैंड मास्टर्स अगर कहीं से आते हैं तो इसी स्टेट से आते हैं जिसकी कैपिटल चेन्नई है। जी हाँ, तमिलनाडु, चेन्नई की बात की जा रही है। Very good, absolutely right answer. So answer of this question is A. Uh, in the IPL, which edition Chennai Super Kings, uh, clinched their fifth Indian Premier League title by defeating the, uh, champions Gujarat Titans, uh, led by Hardik Pandya साहब इन अहमदाबाद? चलो, कौन से नंबर का ये आईपीएल चैंपियनशिप था, कौन से नंबर का? वापस एक बार सीएसके को जीत हासिल हुई है 15, 16, 17, 18, 14। वेरी सिंपल क्वेश्चन, जल्दी से आंसर कर दीजिए। Let's see how many of going to answer this question. बहुत इजी क्वेश्चन है, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। जी हाँ, answer of this question is, okay, so ध्यान दीजिएगा। सो सिक्सटींथ एडिशन के of Indian Premier League at the Narendra Modi Stadium 1 के, तो याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 5 titles in just 14 edition, surpassing MI's record of winning 5 titles in 16th edition. ध्यान रखो के बिकॉज सीएसके दो एडिशंस के लिए बैन हुआ था, ये भी बहुत जरूरी पॉइंट है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि दो एडिशंस के लिए सीएसके बैन हो गया था, इसलिए सीएसके 14 एडिशन खेला हुआ है और एमआई ने 16 एडिशंस खेली हुई है। सो ये तो पॉइंट वैसे सब लोग जानते हैं। टाटा आईपीएल, टाटा, अ, के पास, अ, स्पॉन्सरशिप है, टाइटल स्पॉन्सरशिप है। So answer of this question is B, ठीक है।
चलो कोई बात नहीं, होती है गलतियां। World bicycle day is celebrated on, world bicycle day कब मनाया जाता है? जी आंसर कर दीजिएगा। वर्ल्ड बाइसिकल डे हम लोग कब मनाते हैं? Second June, first June, fourth June, third June. Answer यहां पे डी लिखा है, कुछ लोगों ने ए मेंशन किया हुआ है। जी हाँ, answer of this question is third June को ये वर्ल्ड बाइसिकल डे हम लोग मनाते हैं। सो जी हाँ, answer of this question is right. किसी को थीम याद है? Can any one of you tell me the theme of this world bicycle day? किसी को थीम अगर याद होगी तो एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर डाल दीजिएगा। यस, आंसर इज 62.5% पूछ रहा हूं, I know that, okay, but बनेगा। Is there any buffering going on now? Okay okay, थोड़ा सा हुआ था, चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, होते रहता, थोड़ा बहुत, अ, ऊपर नीचे बनेगा। कि डिजिटल इंडिया बिना बफरिंग के तो बन नहीं सकता ना, थोड़ा बहुत तो हमें भी झेलना पड़ेगा। डिजिटल इंडिया बनना है कि स्ट्रांग बनना है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा, कोई बात नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। Yes, Max Verstappen is the answer of this particular question. Uh, in June, the renowned American track and field athlete who achieved the history, uh, historic feature of completing the 100-meter race in less than 10 seconds during 1968 Olympic Games passed away. चलो बताइए, बड़े फेमस, uh, एथलीट है एंड बिलोंग्स टू यूएसए, और जिन्होंने सबसे पहले 100 metre race less than 10 seconds 1968 Olympic में अचीव किया था, इनका रिसेंटली देहांत हुआ। Jim Hines, Charles Barkley, Michael Jordan, Babe Ruth या मोहम्मद अली, किसकी बात होगी? चलो बताइएगा। माइकल जॉर्डन, मोहम्मद अली, आ, ये डिफरेंट स्पोर्ट्स प्लेयर्स है। वैसे बास्केटबॉल की बात करेंगे या फिर यहाँ पे, आ, बॉक्सिंग की बात की जाएगी। So answer of this question is Jim Hines की बात करते हैं, former American track and field athlete and national football league के भी ये प्लेयर रह चुके हैं and he achieved this record, इनके द्वारा ये रिकॉर्ड अचीव किया गया था, ध्यान रखेगा। So answer of this question is A, A यहाँ पे आपका आंसर बन जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। Who has emerged as a winner of the 23rd Dubai Open Chess Tournament, securing victory for the second consecutive time in June? चलो दुबई के अंदर जो चेस टूर्नामेंट थी ये किसके द्वारा जीती गई, ये क्वेश्चन आपके सामने है। जी हाँ, Yes, answer of this question is Aravindhan Chithambaram की बात की जाएगी कि इनके द्वारा ये जीत यहाँ पे हासिल की गई। यस, यूएई के अंदर, सो याद रखेगा। ओके, थर्टीन ईयर ओल्ड है, केवल तेरह साल के हैं and he won this championship. So answer of this question is A. 28.57। Bhaskar, Samriddhi, Khushboo, Tushar, बहुत बढ़िया। मेरे ख्याल से थोड़े पुराने क्वेश्चंस में काफी लोग दिक्कतें फेस कर रहे हैं, ऐसा मुझे रियलाइज हो रहा है। अगर थोड़ा जुलाई वाला क्वेश्चन पूछ लो, थोड़ा सा स्पोर्ट्स, क्योंकि स्पोर्ट्स के अंदर ऐसा होता है कुछ क्वेश्चंस थोड़े से आप ओल्ड भी देख सकते हो, तो वहां पे थोड़ी तकलीफ काफी लोगों को फेस हो रही है। It's okay, it's, it's very common, it's very normal, very natural. वैसे मैक्सिमम क्वेश्चन तो रिसेंट वाले बनेंगे, वहां पे आप बहुत बढ़िया कर रहे हो, वहां पे हंड्रेड परसेंट आ रहा था, यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत देखने को मिल रही है। Which bank recently introduced a new advertising campaign titled My Account Starts Today with the renowned cricketer Virat Kohli and the latest brand influencer? Yes, कौन सी बैंक के नए ब्रांड इन्फ्लुएंसर ये बने हुए हैं? So answer is HSBC Bank. यहाँ पे किसी की गलती नहीं हुई है, C is the answer. Kohli साहब वाला क्वेश्चन आते ही हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी देखने को मिल रही है, बहुत बढ़िया। Who emerged as the champion in 23 Super Bet Rapid Blitz Poland tournament held in Warsaw? चलो बताइएगा। ये भी चेस चैंपियनशिप है, ये भी चेस का ही चैंपियनशिप होता है और जिसे super bet rapid and blitz कहते हैं। पोलैंड के अंदर इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। Magnus Carlsen, Judah Praggnanandhaa, Viswanathan Anand, none of the above. Super bet rapid and blitz championship, who won this? इसके द्वारा यहाँ पे जीत हासिल हुई है। Answer of this question is Magnus Carlsen. जी हाँ, एब्सोल्यूट राइट। मैग्नस कार्लसन किस कंट्री से बिलोंग करते कोई बताएगा? Can anyone tell me from which country Magnus Carlsen belongs to? एक बार जल्दी डाल दीजिए। World cup, chess world cup के विजेता है, तो जल्दी से नाम बताइए कि ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं। जी हाँ, Recently, uh, Sri Shankar Murali won the bronze medal in the sports. He associated with the which of the following sports? Shri Shankar Murali ये कौन से स्पोर्ट्स से बिलोंग करते हैं? रिसेंटली इनको ब्रॉन्ज मेडल मिला है। जी हाँ, Norway. Yes, Magnus Carlsen Norway से बिलोंग करते हैं। सही पॉइंट आपने मेंशन किया, बिल्कुल कोई गलती नहीं है, एकदम सही मेंशन किया गया। Long jump, badminton, wrestling, tennis या फिर जैवलिन थ्रो। जी हाँ, लॉन्ग जंप से बिलोंग करते हैं, absolutely right. Okay, and recently Paris में डायमंड लीग के इवेंट के अंदर ही अचीव्ड दिस, इनका काफी इंप्रेसिव परफॉर्मेंस रहा है, ध्यान रखिएगा। Okay, so Murali Sreeshankar again long jump. Answer of this question is A.
Yes guys, last question of the day, which of the following statement is are correct? कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट? तीन स्टेटमेंट है, पहला स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। अब तीन स्टेटमेंट है तो मैं पूरे स्टेटमेंट दिखाने के बाद फिर पोल स्टार्ट करता हूं। Indian badminton player Chirag Shetty, Satwik Sairaj, Rankireddy rank fifth in the world, emerge as the champions in the men's double category in Kapal Api Group Indonesia. Chirag Shetty, Sat-, Satwik Sairaj, Rankireddy secured victory by defeating the Malaysian duo Aaron Chia and Soh Wooi, uh, who are th-, ranked third, uh, in the World Championship, and third is, uh, in the main single category, Viktor Axelsen of Denmark, the world's top ranked player, claimed the championship at the Indonesian Open. तो तीन स्टेटमेंट्स आपके पास थे, एक बार थर्ड स्टेटमेंट पढ़ लीजिए, विक्टर एक्सेलसन को लेके है, और दो स्टेटमेंट चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रांकी रेड्डी को लेके है। Okay, so which statements are true, कौन से स्टेटमेंट्स यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। Only 2, 1 and 3, 1 and 2, only 3, all 1, 2 and 3. कई लोगों ने ए मार्क किया हुआ है। Answer of this question is yes, 1, 2 and 3, सारे के सारे स्टेटमेंट्स एब्सोल्युटली राइट है। सो विक्टर एक्सेलसन ध्यान रखेगा, वर्ल्ड नंबर 1 बैडमिंटन प्लेयर है। चिराग शेट्टी एंड सा-, आ, एंड रांकी रेड्डी की बात करेंगे तो ये भी बड़े लेजेंडरी प्लेयर्स फिलहाल आजकल खेल रहे हैं, फिफ्थ इन द वर्ल्ड के ये याद रखेगा। एंड किसके अगेंस्ट जीत हासिल हुई, इनके पास वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है सबसे फास्टेस्ट स्मैश का। So yes, answer is A is equal to E वाला पॉइंट यहाँ पे मेंशन करते हैं, एब्सोल्युटली राइट, ठीक है। सो दोस्तों ये थे हमारे कुछ questions from the sports section. अभी आपके आईबीपीएस पीओ की प्री की एग्जाम आ रही है तो उसके लिए ऑल द वेरी बेस्ट। कल भी सेशन होगा, कल इसी टाइम पे हम लोग मिलेंगे, सेशन कल भी कंडक्ट करेंगे, पर परसों सैटरडे एंड संडे मेरे ख्याल से एग्जाम है कई लोगों की। So all the very best, अच्छे से एग्जाम दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद हम सेशंस को कंटिन्यू करेंगे। एक बार देख लेते हैं कि टॉपर्स कौन-कौन है। तो Bhaskar, Racer, Khushboo, Tushar, Bhanu, Pankajini, Sneha, सम-, Debolini, Jason, Payal, Gopal and cute girl. चलो बहुत बढ़िया, very good. So that's all from my side, will see you in the next session guys. तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।